सभी को मेरा नमस्कार। मैं राम सिंह सरावग, सहायक आचार्य इतिहास, राजस्थान कॉलेज शिक्षा। साथियों, हमारा चैप्टर चल रहा है सिंधु घाटी सभ्यता, और आज हम जो इस वीडियो में अध्ययन करेंगे उसमें कुछ से जो टॉपिक्स हैं इस चैप्टर के, उनका अध्ययन करेंगे। और सबसे पहले सर्वप्रथम हम इस सभ्यता की जो लिपि थी उसके बारे में अध्ययन करेंगे, उसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। और लिपि के बारे में हमने अनेक बार ये पढ़ा कि लिपि को पढ़ा नहीं जा सका है। स्पष्ट रूप से, सर्वमान्य रूप से वास्तव में इस लिपि को अभी तक पढ़ा नहीं जा सका। यानी लिपि के बारे में दो चीज़ें सामान्य हैं, एक तो पढ़ा नहीं जा सका है स्पष्ट रूप से, दूसरा एक चित्रात्मक लिपि थी। यानी इस लिपि के जो जो चित्र मिले हैं, जो जो लिपि मिली है वो चित्रों के रूप में या चिन्हों के रूप में मिली है। तो एक चित्रात्मक लिपि, भाव चित्रात्मक कहा है, जिसको पिक्टोग्राफिक कहा गया है। यानी लिपि कैसी थी? भाव चित्रात्मक या पिक्टोग्राफिक। किस रूप में मिली है? चित्रों के रूप में और चिन्हों के रूप में हमें प्राप्त होती है, जिसमें अनेक चित्र, जैसा कि मैंने नीचे लिखा है कि कितने चित्र मिलते हैं, लगभग 400 के आसपास। हालांकि ये निश्चित नहीं है क्योंकि कुछ विद्वान इसको 450 भी बताते हैं, कुछ कम भी बताते हैं। तो लगभग 400 के आसपास चिन्ह जो हैं वो मिले हैं और इसमें चौंसठ चिन्ह जो हैं विद्वानों के अनुसार इसके मूल चिन्ह हैं, बाकी इसमें दोहराव है। अब इसके अधिकांश चिन्ह है वो कहाँ मिलते हैं? तो अधिकांश चिन्ह जो हैं वो इसके मोहरों पर मिलते हैं। ये हमने पहले के जो वीडियो हैं, पहले के जो टॉपिकों का अध्ययन कर रहे थे, उस समय भी हमने इस तथ्य को कंसिडर किया है कि ज़्यादातर जो चिन्ह हैं वो मोहरों पर मिले हैं। और ज़्यादा लंबे इस लिपि में जो लेख मिलते हैं इसके, वो बहुत छोटे-छोटे मिलते हैं, ये भी हमें ध्यान रखना है। बहुत बड़े लेख इसमें नहीं मिले हैं। सबसे अधिक जो चिन्ह है वो किसका मिला है? मछली व अंग्रेजी के यू अक्षर के जैसे मिला है। हम इसको देखेंगे स्लाइड के अंदर। जैसे देखो, अभी इसको थोड़ा चेक कर लेते हैं हम। यहाँ हमें जो यू आकार के, देखो कई अक्षर दिखाई दे रहे हैं, कई चिन्ह यू आकार के चिन्ह दिखाई दे रहे हैं, जैसे ये दिखाई दे रहा है, यानी यू जैसे आकार के खूब चिन्ह। ये एक इस, इस लिपि से संबंधित एक डायग्राम है जिसमें इसके चिन्ह जो थे वो हमने यहाँ कंसिडर किए हैं, दिखाई दे रहे हैं हमें। और मछली जो है उसके चित्र भी या चिन्ह भी मिलते हैं, जो कि इसमें शायद संभवतः नहीं होगा, है तो ये एक इस दिशा में है और एक इस ऐसा कुछ है। तो मछली जैसे चिन्ह है वो भी बड़ी संख्या में है और यू आकार के चिन्ह है वो भी बड़ी संख्या में है, चिन्हों की बात करें तो।
तो साथियों देखिए, ये तो होगी इनके चिन्हों की बात। ज़्यादातर चिन्ह क्या है? मछली और यू आकार जैसे हैं, जिसको हमने देखा अभी। और अगला इसकी लिपि से संबंधित कैसे लिखी जाती थी? सैंधव लिपि दाईं ओर से बाईं ओर लिखी गई है, जहां पंक्ति सिर्फ एक है, यानी एक ही पंक्ति में अगर लिखा हुआ मिला है तो वो क्या है? दाईं से बाईं ओर लिखा गया है। और वर्तमान में जो हम लिख रहे हैं वो कैसे है? हिंदी भाषा या देवनागरी में वो बाएं से दाएं है, तो इसमें दाएं से बाएं है। और पंक्तियां जो हैं वो एक से अधिक अगर मिली हैं तो वो कैसे? गोमूत्राक्षर शैली में लिखी गई हैं, बुस्ट्रोफेदन, यानी दाएं से बाएं और बाएं से दाएं, जैसे दाएं से बाएं, बाएं से दाएं, और ये इस तरह से। इसको क्या कहते हैं? ये चित्र आपको जो डायग्राम मैंने बनाया है ये इस शैली में लिखी गई है, इसको कहते हैं बुस्ट्रोफेदन या गोमूत्राक्षर तरीका लिखने का। तो ये लिखने की शैली थी, इसकी तरीका था लिखने का। अब पढ़ने के प्रयास, बहुत से पुरातत्वविदों ने या भाषा विशेषज्ञों ने इस लिपि को पढ़ने के प्रयास किए हैं, जिसमें सबसे पहला प्रयास है वो वेडेन महोदय ने 1925 में किया। किसने किया? वेडेन महोदय ने 1925 ईस्वी। और इन्होंने माना कि ये भी एक सुमेरियन जो लिपि है उसी के समान थी, यानी उससे मिलती जुलती थी, उसका उद्वाचन है वो उसके समान था। प्राचीन सभ्यता की जो प्राचीन सभ्यताएं हैं उनकी जो लिपियां हैं वो मुख्यतः चित्रात्मक ही हैं। अन्य लिपियों को भी, अन्य सभ्यताओं की लिपियों के जब बारे में जब हम अध्ययन करते हैं तो उसमें भी चित्र मिलते हैं, लेकिन यहाँ हम इसको पढ़ नहीं पाए हैं। कारण क्या है कि नीचे नीचे मैंने लिखा है कि द्विभाषिक लेख के अभाव में सिर्फ एक ही प्रकार के लेख मिलते हैं, दो भाषाओं या दो लिपियों में अगर ये मिलते तो एक को पढ़ा जाता तो दूसरी अपने आप समझ में आ सकती थी, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया दुर्भाग्य से। और वास्तव में ऐसा नहीं होने से हम इस सभ्यता के बहुत से तथ्य जो हैं उनके बारे में जानने से अभी भी अनभिज्ञ हैं, परिचित नहीं हैं। अगले क्रम में के एन वर्मा, एस आर राव, इन्होंने भी प्रयास किया। एक विशेष तथ्य है कि महादेवन ने कंप्यूटर के माध्यम से इस लिपि को पढ़ने का प्रयास किया है। तो ये थे साथियों इस लिपि से संबंधित सामान्य तथ्य या जानकारियां जिनसे संबंधित अनेक प्रश्न पूछे जाते हैं। अब इस वीडियो में हम अगले क्रम में इस चैप्टर के एक अन्य बिंदु या टॉपिक इस सभ्यता के पतन से संबंधित है उसका अध्ययन करेंगे कि सभ्यता का पतन कैसे हुआ। तो इस पर भी विद्वानों ने अलग-अलग अपने मत प्रस्तुत किए हैं। पहला मत जो हमें दिखाई दे रहा है ऊपरी ऊपर, गार्डन चाइल्ड क्या कहता है? व्हीलर और गार्डन चाइल्ड दोनों कहते हैं कि आर्यों के आक्रमण के कारण ये सभ्यता नष्ट हुई थी। अब ये जो व्हीलर का मत है ये यही कंसीडर करना है अपने को, अलग बिंदु के रूप में नहीं करके। व्हीलर कहता है कि ऋग्वेद में, ऋग्वेद में एक वर्णन है। क्या वर्णन है? ऋग्वेद में एक शब्द है पुरंदर। इंद्र को क्या कहा गया है?
इंद्र को पुरंदर कहा गया है। किसको कहा गया पुरंदर? इंद्र। पुरंदर का मतलब होता है दुर्गों दुर्गों का विनाश करने वाला, दुर्गों को, दुर्गों का विनाश करने वाला, ठीक है। और एक शब्द आया है वहां ऋग्वेद में, हरियूपिया। तो ये जो व्हीलर महोदय हैं, इन दोनों शब्दों को के आधार पर अपनी एक अपना मत जो है इसको गढ़ते हैं। और क्या गढ़ते हैं कि जो पुरंदर कहा गया है इंद्र को, पुरंदर का मतलब इन्होंने सीधा किससे लिया है कि जो हड़प्पा सभ्यता की बस्तियां थी, दुर्गीकृत बस्तियां, वो ही पुरंदर थी, और हरियूपिया जो है वो क्या था? हड़प्पा था। और ये जो उल्लेख मिलता है ऋग्वेद में, ये संभवतः है इंद्र द्वारा ये दुर्गीकृत जो बस्तियां हैं हड़प्पा सभ्यता की, इसको नष्ट करने के बारे में है। तो ये व्हीलर क्या कहते हैं कि इंद्र ने इसको नष्ट किया। और कौन से शब्दों का आधार बनाते हैं? पुरंदर और हरियूपिया। पुरंदर का मतलब दुर्गों का विनाश, दुर्गों के विनाश का मतलब वो क्या लेते हैं? दुर्गीकृत बस्तियां, उसको इस संदर्भ में लेते हैं। हरियूपिया किसको कहते हैं? हड़प्पा को। और कहते हैं इंद्र ने इस प्रकार से इसको नष्ट कर दिया। तो इंद्र कौन थे? आर्य ही थे। जब हम ऋग्वेद पढ़ते हैं तो आर्य सभ्यता में इंद्र आर्यों के देवता थे, मुख्य देवता। तो ये दोनों कथन हैं, साम्यता रखते हैं। और व्हीलर ने विशेषतः इंद्र को उत्तरदायी माना है। इंद्र की बात है तो हमें व्हीलर कंसीडर करना है। अगले क्रम में जॉन मार्शल, अर्नेस्ट मेके, ऐसा राव, उन्होंने क्या माना है? बाढ़ का प्रकोप। ये लोग मानते हैं कि बाढ़ के कारण संभवतः ये सभ्यता नष्ट हो गई होगी। जैसा कि हम मोहनजोदड़ो पढ़ रहे थे तो मैंने आपको ये कंसीडर करवाया था, ये अध्ययन किया था हमने कि मोहनजोदड़ो से सात संस्कृति के सात स्तरों के बारे में, यानी मोहनजोदड़ो जो बस्ती थी वो सात बार उजड़ी और सात बार बसी, इस प्रकार के साक्ष्य विद्वानों को मिले हैं। तो मार्शल ने उसी अध्ययन के आधार पर कहा कि संभवतः ये बाढ़ से बार बार उजड़ी और बाढ़ से बार बार इसका विकास हुआ, और तो उन्होंने इस बाढ़ को कारण मान लिया। फिर तीसरे नंबर पे नदियों का मार्ग परिवर्तन, तो लेम्ब्रिक एम एस वत्स, लेम्ब्रिक कहते हैं कि जो सिंधु नदी थी या उसकी जो सहायक नदियां थी उन्होंने मार्ग बदल लिया सब, और इसलिए ये सभ्यता नष्ट हो गई। इसी प्रकार से एम एस वत्स जो हैं वो भी कहते हैं कि उसकी जो सहायक नदियां थी सिंधु की, जिसमें रावी नदी को कंसिडर किया है इन्होंने, कि इन नदियों ने मार्ग परिवर्तन कर लिया और ये सभ्यता नष्ट हो गई। अगले क्रम में जलवायु परिवर्तन का कारण माना है ओरेल स्टाइन और अमलानंद घोष, बीबी लाल। इन्होंने क्या कहा है कि जलवायु परिवर्तन मतलब या तो गर्मी बहुत ज्यादा हो गई या अनावृष्टि हो गई, अतिवृष्टि हो गई, इस प्रकार से जलवायु में परिवर्तन हुए और ये सभ्यता की जो बस्तियां थी वो नष्ट हो गई, ये इनका मानना है। भूकंप या भूतात्विक परिवर्तन, एम आर साहनी, राइक्स व डेल्स। देखिए एम आर साहनी की बात आती है तो ये कहते हैं कि भूतात्विक परिवर्तन ऐसे हुए कि जिससे भारी मात्रा में जल प्लावन हुआ। ये हमें थोड़ा यहां कंसिडर करना है, जल प्लावन। अकेला जल प्लावन अगर आए तो इसको बाढ़ नहीं मानना है, यानी अगर जल प्लावन की बात आए तो आपको बाढ़ नहीं मानना है, कहीं बाढ़ मान के जॉन मार्शल नहीं कर देना है। जल प्लावन शब्द के कारण, यानी ये शब्द काम में लेना कि जल प्लावन के कारण नष्ट हुई, तो ये कौन कहता है? ये कहते हैं एम आर साहनी। ये कहते हैं कि भूतात्विक परिवर्तन के कारण कोई सुनामी जैसा इतना भारी मात्रा में जल प्लावन हुआ जिससे ये सभ्यता नष्ट हो गई, तो ये लोग ये कहते हैं। अगले क्रम में महामारी, तो कैनेडी ने इस सभ्यता के जो कंकाल मिले थे उनका अध्ययन किया बड़े स्तर पर, और कैनेडी महोदय ने इस कंकालों के अध्ययन के आधार पर जो मोहनजोदड़ो से कंकाल मिले उसके आधार पर उन्होंने कहा कि यहाँ से जो कंकाल मिले उसमें मलेरिया जैसी किसी बीमारी या महामारी के प्रमाण मिलते हैं, तो संभवतः ये इसी प्रकार की किसी बीमारी से सभ्यता नष्ट हो गई। ऐसा किसका मानना है? कैनेडी का। फिर पारिस्थितिकी असंतुलन से पहले ये थोड़ा कंसिडर करते हैं फेयर सर्विस का, कि संसाधनों के अत्यधिक दोहन से यह सभ्यता नष्ट हो गई। फेयर सर्विस महोदय कहते हैं कि जनसंख्या बढ़ गई, पशु बढ़ गए और संसाधनों का अत्यधिक दोहन हुआ। अब संसाधनों का अत्यधिक दोहन हुआ तो क्या हुआ? पारिस्थितिकी जो थी उसमें असंतुलन उत्पन्न हुआ बीके थापर के अनुसार, और ये सभ्यता नष्ट हो गई, ऐसा इनका मानना था। तो ये सारे कथन, अनेक कथन इसमें बताए गए हैं। अब बात करें कि भाई क्या वास्तव में, देखो संभव नहीं है सारी चीज़ें, एक, एक किसी एक कथन को हम कंसिडर नहीं कर सकते इसमें से। जैसे व्हीलर ने सिर्फ ऋग्वेद में जो कहानी कथा दी गई है एक हरि यूपिया की और ये पुरंदर को नष्ट करने की इंद्र द्वारा, तो इसको कंसिडर करके अपने मत को गढ़ दिया। दूसरा, मार्शल महोदय ने जो मोहनजोदड़ो से अनेक संस्कृतियों के मिले हैं तो उसके आधार पर कहा कि ये बाढ़ से नष्ट हो गई। अब साहब ये तो हो नहीं सकता ना कि जम्मू कश्मीर के जो मांडा है वो भी बाढ़ से नष्ट हो गया, और दैमाबाद महाराष्ट्र जो सैकड़ों किलोमीटर दूर है वो भी बाढ़ से नष्ट हो गया, और सुतका गेंडोर भी बाढ़ से नष्ट हो गया, सोरदुगही भी नष्ट हो गया। तो ऐसा तो संभव नहीं है, तो ये नहीं कह सकते। हो सकता है कि कोई एक या दो तीन बस्तियां बाढ़ के कारण नष्ट होगी, लेकिन सारी बस्तियां ही बाढ़ से नष्ट होगी ऐसा संभव नहीं है। इसी प्रकार इन्होंने अपना मत गढ़ दिया, और आगे जैसे कैनेडी ने उन नरकंकालों का अध्ययन किया तो उन्होंने अपना मत गढ़ दिया। सभी ने अपने अपने आधार पर जो अध्ययन किया और उसमें जो विशेष बात उनको लगी वो उन्होंने कंसिडर करते हुए अपने मत को प्रस्तुत कर दिया कि इस कारण से सभ्यता नष्ट हो गई। अब महामारी की बात है तो ये भी संभव नहीं है कि एक स, एक, एक जगह से महामारी या किसी बीमारी के कारण लोग मरे हैं तो सारी जगहों से ही मर गए होंगे, ऐसा नहीं हो सकता। तो निष्कर्ष हम कह सकते हैं कि वास्तव में ये सभ्यता थी वो किसी एक कारण से नहीं होकर के अनेक कारणों से नष्ट हुई, और किसी एक साथ नहीं होकर के एक क्रमिक रूप से एक लंबे समय में धीरे-धीरे नष्ट हुई है। तो इसको हम इस प्रकार से कंसिडर कर सकते हैं। तो साथियों, आप सभी जो है उसका इस वीडियो में शामिल होने के लिए धन्यवाद। आपके सुझाव हमारे लिए महत्वपूर्ण हैं, अपेक्षित हैं।